हालो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल मार्केट ग्यान में आज किम इस वीडियो में बात करने वाले हैं रेलवे स्टॉक्स के बारे में बेसिकली यहाँ पर हम बात करेंगे आयर एपसी और आर्बी एनल के बारे में दोनों ही स्टॉक में आज बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है और यहाँ पर इसके पीछे का रीजन्स कुछ निकल के आ रहे हैं वो हम इसी वीडियो में डिसकस करेंगे साथ के साथ देखेंगे कि आखिर यहाँ से क्या अब आपको कॉंटीनियोसली बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी या फिर रेकवरी आपको देखने को मिल सकती है कल के दिन जो भी इंपोर्टन अपडेल्स निकल गया रही हैं वो भी मैं आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करने वाला हूँ तो मैं आपसे वस यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जादा से यादा लाइक करियो जादा से यादा लोगों तक यह इंफॉर्मिशन पहुँच पाए और अगर आप चैनल पर फर्च टाम विजट कर जो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजएगा और बेल आइकन प्रेस जरू कर लिजगा सो डाइड आपको वीडियो की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे आप देखो यहाँ पर सबते पहले बात कर लिते हैं आज के दिन के मार्केट के बारे में मार्केट में अगर आप देखोगा आज बहुत बड़ी गिरावट हुई सेंसेक्स लगबग एक हजार पॉइंट से भी जादा की गिरावट दिखाते हुने जरा आया निफ्टी 50 में 300 पॉइंट से जादा की गिरावट थी निफ्टी बैंक में आपको 1000 पॉइंट से जादा की गिरावट है और निफ्टी मिड़ कैप आज बहुत जादा परसेंटेज के साथ गिरते हुने जरा है लगवक 1500 पॉइंट की गिरावट मिड़ कैप में आपको देखने को मिली है ओबरॉल मार्केट में आज बहुत बड़ा करेक्शन देखने को मिला है वहीं बोरोसिल, करोनवेश, सिपला, पेट्रोनेट, एलनजी आज के दिन के टॉप गेनर थे साथे 5% से लेके साथे 11% तक का अपसाइड मुमेंट इन श्टॉक्स में देखने को मिला निफ्टी-फिप्टी के टॉप गेनर भी बनते हुन नजर आये वहीं अगर हम बात करें तो जी एंटेटेन्मेंट, प्रेश्टीज, एस्टेट, हुडगो, रेट्स, आज के दिन के टॉप लूजर्स हैं, जी एंटेटेन्मेंट में 32% से ज़्यादा की गिरावट है, 32% से ज़्यादा की गिरावट है कॉमेंट में बताइए इन आठ हों स्टॉक में से कौन से स्टॉक आपके पॉर्टफोलिय में इस टाइम पे है, आई एर अपसी का सीन देखते हैं, लगबग 8% की गिरावट हुई है, 162.45 पर शेयर पहुँच गया है, कल की वीडियो गर आपने देखी होगी तो डेफिनि यादा हाइलाट करके इन चीजों पर मैंने बात करी थी प्रीवेस वीडियो में, तो उसके साब से अगर आप देखते हो तो आज 192 का हाई बना था, 192 का, फिर उसमें गिरावट हुई है, 32 करोड का वाल्यूम है, कल 11 करोड का वाल्यूम था, यानि कि लांच ट्रेडिंग कम है, लेकिन ओबराल वाल्यूम काफी जादा अच्छा देखने को मिल रहा है, वहीं अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, कि आखिर हुआ क्या, तो आप देखो, रेल्वे स्टॉक्स पर अचानक लगा ब्रेक, IRFC, RBNL और IRC, CTC के शेर्स में भारी गिरावट, यानि कि अगर चीज हैं, इंपक्ट करती ही है, शेर के प्राइस को, और ये मैं हमेशा अपनी वीडियो में आपको बताते रहत हूं, रेल्वे सेक्टर्स के शेरों में तूफानी तेजी पर अब ब्रेक लग चुका है, IRFC और RBNL समयद, बागी शेर में भी बड़ी गिरावर तेखने को म बग बग 78% की जो गिरावट है, वो आज के दिन आपको देखने को मिली है, अब इस रिपोर्ट में आगे बढ़ते हैं, तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि रेल लिगम के शेर आज यहाँ पर 8% से गिरा, 239 पर पहुंच गया, रेल टेल का शेर 11% गिरा, तीदागर रे रेलवे सेक्टर का शेर टैक्स मार्क को जो भी है, वो यहाँ पर आपको 7% से गिरते हो नजर आया, इरकोन इंटरनेशनल 12% से गिरा, यानि कि ओवर ओल ऐसा नहीं कि के वल आई रेलवे के सारे ही स्टॉक में बड़ी गिरावट देखने को मिली है, यहाँ पर आप देखो ISCTC, IRFC और RBNL पिछले कुछ सेशन में हर दिन 52 वीक हाई लेवल टच कर रहे थे, इसने निवेशकों के कुछी दिनों में पैसे डवल ट्रिपल बनाए, IRFC के शेर एक महिने में 70 फीजदी के आसपस रेटन दिया, और 30 जैन्वरी को 52 वीक हाई का जो लेवल था 175 वो भी kg देखने को मिल गई दी, आप यहाँ पर देख पा रहे होगे कि railway के जो शेर है, यानि कि RBNL के शेर गिरावट देखाती हुने रहे है, रिटन्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे है, ओवर आल जैसे कि मार्केट में इतनी बड़ी गिरावट आई है, तो जो बेसिक अ जाते हैं, लेकिन अच्छी बात यह थी, कि यह स्टॉक से कॉंटिनुसली मजबूती दिखा रहे थे, तो लोगों को लग रहा था, गिरावट होगी ही नहीं, मैं आपको कॉंटिनुसली पार्शल प्रॉफिट बुकिंग का बोल रहा था, उस पर मुझे नेगेटिब सुन भी एस सच कोई नेगेटिव रीजन नहीं निकल गया है, वहीं अगर हम बात करें तो देखो, ऐसा नहीं है कि केवल रेलवे सेक्टर में ही गिरावट है, मैंने आपको जैसे की स्टार्टिंग ओफ वीडियो में, ओबराल मार्केट के बारे में भी पताया, तो ओबराल मार कर्क्षन आया, इस बज़ए से रेलवे स्टाॉक्स में भी करक्षन है, और रेलवे स्टाॉक्स के हम लोगों ने, और पर्टिकूलर रीजन भी जान लिया है कि आखिर क्यों, जो रेलवे स्टाॉक्स हैं, वो यहाँ पर गित्तियों नहीं वागी दोको, फष्ट फैप को अब ज्यादा दिन बागी नहीं है यूनियन बजट आने वाला है एक्सपेक्टेशन्स बहुत ज्यादा हाई है और अगर एक्सपेक्टेशन्स के अकॉर्डिंग बजट आ जाता है तो डेफिनेटली चीज़ें बहुत ज्यादा इंप्रेसिब बन जाएंगी जो गिरावट सारी रेकबरी जो होगी लेकिन उससे भी अडिशनल अलफा जो है वह यहाँ पर जनरेट होती हुए नजर आएगा दूसरी रिपोर्ट भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ओबरॉल यहां भी केबल प्रॉफिट बुकिंग ही बताएगी है आईयर अप सी आर बीनल और भी रेलवे स्टॉक्स सीज प्रॉफिट बॉकिंग आफ्टर रिकॉर्ड रैली ठीक है तो यहां भी कोई ऐसा है सच पर्टिकुलर रीजन नहीं निकल किया है आप यहां पर यह भी पड़ पाऊगे कि ओबरॉल जो है कोल इंडिया ने इसले इन सब को मार्केट कैपिटला सब्सक्राइशन के हिसाब से इसले जो है सरपास कर दिया था और यहां पर जो जैसी कंपनी इनके आसपास आगे थी तो एकदम से इतनी वड़ी देजी आती है तो चीज़ें जो है छोटा मोटा करेक्शन सो आपको देखने को मिले गई अगर आप यह एक्सपेक करके चलते चैनल बाकी के रेलवे स्टॉक्स पर आए होप आपको इंफोर्मिशन अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक जरू कर दीजेगा चैनल फर वस्टाइम विजिट करो तो सब्सक्राइब जरू करिएगा धन्यवाद